नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Adhyatma Puja Prakash में। मित्रों, मैं यहाँ एक रोचक जानकारी देने वाला हूँ निर्जला एकादशी व्रत के बारे में। मित्रों, निर्जला एकादशी व्रत इन महिलाओं को कभी नहीं करना चाहिए। निर्जला एकादशी व्रत को शास्त्रों में अधिक महत्वपूर्ण बताया गया है, क्योंकि इस व्रत में अन्न जल को ग्रहण करने की मनाही है। इस बार निर्जला एकादशी व्रत की सही मुहूर्त 17 जून को चार बजकर पैंतालीस मिनट पर लगेगा और जो कि 18 जून को सुबह छह बजकर छब्बीस मिनट पर समाप्त होगा। अतः उदया तिथि के अनुसार निर्जला एकादशी व्रत 17 जून को मनाया जाएगा। शास्त्रों की माने तो इस व्रत को करने के लिए कुछ महिलाओं को मनाही है, तो ऐसे में किन महिलाओं को यह व्रत नहीं करना चाहिए, आइए जानते हैं। सभी एकादशी व्रत में निर्जला एकादशी व्रत सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि साधक इस व्रत में अन्न और जल दोनों का ही त्याग करता है। यह व्रत हर वर्ष ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष के एकादशी तिथि को मनाया जाता है। इस एकादशी को भीम सेनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस व्रत का संबंध गदाधारी भीम के जीवन से भी है। निर्जला एकादशी महिलाओं के लिए बहुत अधिक शुभ माना जाता है। शास्त्रों में यह व्रत करने की कुछ महिलाओं को मनाही है। शास्त्रों के अनुसार निर्जला एकादशी के व्रत से महिलाओं को पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। ऐसे में नंबर एक है, गर्भवती महिलाओं को यह व्रत नहीं करना चाहिए। इस दिन गर्भवती महिलाएं भगवान विष्णु की पूजा पाठ कर सकती। नंबर दो, निर्जला एकादशी व्रत को अधिक उम्र की महिलाओं को नहीं करना चाहिए। नंबर तीन, निर्जला एकादशी व्रत को लंबे समय से बीमार चल रही महिलाओं को नहीं करना चाहिए। इन महिलाओं को भगवान श्री हरि के पूजन करके कथा का पाठ करना चाहिए। शास्त्रों का मानना है कि इस पूजन पाठ से घर और वैवाहिक जीवन सुखमय होता है और संतान की भी प्राप्ति होती है। नंबर चार, शास्त्रों के अनुसार मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को यह व्रत नहीं करना चाहिए। अगर व्रत के दौरान मासिक आ जाए तो वह महिला व्रत रहकर दूसरे से अपना पूजन करवा सकती है। मान्यता है कि इससे भी पूजा सफल होती है। मित्रों, अगर दी गई जानकारी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने प्रियजनों के साथ साझा जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।